देखे दोस्तों परसेंटेज का जब भी ऐसा कोई कोश्चन आए कि चीनी का मूल ने 20% घट गिया ग्याद करो कि उपभुकता पहले जितने बेम है कितने प्रतिसत अधिक चीनी प्राफ्ट करेगा तो जब भी आपको लगे कि चीनी का मूल घट गिया ठीक है कम हो गया ठीक ह यह ब्रदी हुई तो इसकी एक 100 ट्रिक होईती है दोस्तों इस 100 ट्रिक का फार्मॉला आपको याद रखना है प्रतिसत में ब्रदी या अधिक्ता निकालने के लिए हम यह वाली 100 ट्रिक का इस्तिमाल करते हैं 100 गुडित पर्शेंट कमी बटे 100 माइनस पर्शेंट कमी इस से दोस्तों मैं निकालूँँगा किसा आएगा देखिए 100 यह चीनी प्राप्ट करेगा कौन उपहोगता लेकिन ये कौश्चन को हमें और आगे कैसे सॉल करना को समझ स्वीब चीज़ां और 100 तीस सो रुपहें एक केजी ढ diversion यह रहे थी चीनी का मूल है तो mek是什麼 स्करघक हेए तो पहले सो रूपए घर सक्क करना है इन JAC कह रहा है पहले शक्कार कितनी चाहाई दाए लेकिन मैं तो उतना ही पैसाई खर्च करूंगा जितनी सक्कर पहले लेता था तो मतलब मुझे 100 रुपय की सक्कर लेना है, मुझे चाहिए क्यों ना हो जाए, ठीक है, लेकिन मैं 100 रुपय की सक्कर खाऊंगई, तो देखो, कहने को मतलब पहले 100 रुपय में सक्कर आती थी 1 किलो, अब 80 रुपय में 1 किलो आने लगी, मतलब क्या हो रहा दोस्तों कि 80 रुपर मैंने 1 किलो तो ले लिया अब मेरे पास 20 रुपर और बच रहे हैं तो आप मुझे बचाएगे कि जब 80 रुपर मैंने 1 किलो सक्कर ले लिया तो 20 रुपर मैं कित्ती आएगी? एक पाव आएगी समझने के लिए एक पाव अधिक मिल रही है तो क्या होगा पहले 1000 ग्राम मिल रही थी अब 1000 और 200 दोनों मतलब साड़े 1200 ग्राम सक्कर मुझे मिनने लगी मतलब कितने मिल रही है धाइसो ग्राम जादा मिल रही है कितनी मिल रही है धाइसो ग्राम सक्कर जादा मिल रही है किस पे एक हजार पे और मुझे निकालना क्या है परसेंट तो सोका गोड़ा करूँगा काटूँगा तो धाइसो से हजार कर जाएगा चार बार ठीक और चार से सोकर जाएगा पच् तो यहां से शुरुवात हो तो इसकी सौट्रिक मैंने आपको बताया है कि अगर वो ब्रद्धि पूछे या अधिक्ता पूछे तो फार्मूला क्या होता है सो गुडित परसेंट कभी बटे सो माइनस परसेंट कमी ठीक इस फार्मूले को आपको कहा करना दिमाग में लखे चलना है तो यहां से पूर रहा है ज्यात करोगी करीम रहीम से कितने पृतिसद अधिक उचा है मतलब पृतिसाद में परदी पूछ रहा है या अधिक्ता पूछ रहा है कौन करीम किस से रहीम से यह तो हो गया आपका ट्रिक से अब इसको हम करते हैं कॉंसेट से ठीक है चलिए देखिए समझ यह रहीम की उचाई करीम से 50% कम थी यह मानके चलिए रहीम है यह मानके चलिए करीम है ठीक है तो रहीम की उचाई करीम से 50% कम थी 50% कम थी किसकी रहीम क मतलब ये इसकी हाइट अगर 200 है मान के चलिए 200 तो इसकी क्या होगी 100 होगी मतलब रहीम की जो हाइट है करीम से 50 प्रतिसत कम है मतलब आदी है तो ये करीम की 200 है तो ये किसकी होगी रहीम की कितने होगी 100 तो ग्याद करो कि करीम मतलब करीम, रहीम से कितने प्रतिसात अधिक उचा है, तो पहले तो भी बताओ मुझे कितना उचा है, रहीम है सो, करीम है दो सो, तो मतलब सो उचा है, तो कितने प्रतिसात अधिक उचा है, तो देखे भाई, कितने प्रतिसात अधिक उचा है, तो देखो भाई, सो परसेंट उचा है तो किस पर उचा है किर्ण कारीम से 50 करूं कि करीम से पर हुआ हुआ 100 है कर दो गुडी कर दूघा कर दूआ परसेंट नहीं सॉ कर事े अगरब है ऐसे ऊठाव washstar तो मैंने आपको ट्रिक तो बताई रहूं क्योंकि कम समय में इतना ही मिलता है ठीक है को कि अगर अच्छे से सीखना है तो फिर समय देना पड़ेगा ठीक चलिए नेस्ट कोस्टन दिखते हैं अभी मैंने आपको प्रतिसात ब्रद्धी या अधिकता वाले कोस्टन कराए अग अभी पहले दोस्तों में जब अधिकता निकाल रहा था तो नीचे माइनस कर रहा था लेकिन यहां क्या करूंगा मैं प्लस करूंगा 100 प्लस प्रसेंट ब्रद्धी कर दूंगा ठीक है देखो समाझने का प्रयास करो हाद समगरी का मूल 10 प्रतिसात बढ़ गया यहां सही आ यहां बढ़ गया बोल रहा है ना तो नीचे आपके करोगे प्लस ही कर दो ना ठीक है सो प्लस दस कर देना तो इसको साल करूंग इतने हो जाएगा 110 एक जीरो से एक जीरो खतम सो बटे 11 मतलब सो बटे 11 मतलब सो में 11 का भाग दे दो ठीक है इसके बाद के बचरा दोस्तों तो 9 साही एक बटे 11 इसको ऐसा लिख सकता हूं गया तो 9 साही एक बटे 11 प्रतिसत करना पड़ेगा मुझे उसमें कमी करना पड़ेगा ताकि उसका खर्चा ना बढ़े ठीक है चलिए एक और कोस्टन लिखा हुआ यहां पर दो कोस्टन लिया है है ना एक कोस्टन यह हो ग पुन्ह काराण समाफ्थ होने पर वह अपना खर्च कितना प्रिदिस्यत घटाए कि उसके बच्चत पर कोई असर ना हो मानके चलो पहले महमान आगा फिर महमान चले गए तो सीम्बल सा फार्मुला है सो गुडित क्या करना है बरदी कितनी हो रही है बिस प्रिदिसर तो सो गुडित ब्रिस कर दो मटे सो प्लस कर दो बीस कर दो तो सो गुडित बीस लिए बिटए 120 लिए खाटिंगे तो 2120, 20 120 ठीक है दो से काट ہوऊंगा दो थी अच्य है ये कर जाएगा 50 अब 50 वट्टे 3 मतलब क्या हो जाएगा तीन से कट जाएगा यह 16 वार तो 16 सहीं 2 वट्टे 3 हो जाएगा 16 वट्टे 3 मतलब 16 सहीं 2 वट्टे 3 प्रिदिशत करना पड़ेगा मुझे कमी करना पड़ेगा खर्चे पे ठीक है समझ में आ गया यह दोनों टाइप मैंना बता दिया चलिए नेस टाइप के कोश्चन और देखते हैं देखे दोस्तों जब भी ऐसा सवाल आए कि एक बेक्ती की आये 10 प्रिदिशत बढ़ी कुछ दिनों बात पुन है 20 प्रिदिशत बढ़ गई इस प्रकार बेक्ती की आये में कुल कितने प्रिदिशत बढ़ गई इस प्रकार के सवाल जब भी आएंगे ना आपको क्या करना ह पहले कित्व बढ़ी 10 प्रदिशस बढ़ी तो 10 लिख दो फिर कितने बढ़ रही कुछ दिनु बात पुना है 20 प्रिशसद बढ़ गई तो प्लस 20 करदो तीक है तो मैंने 10 लिखा हूं मतलब यह प्लस का 10 है टीक है 20 है मतलब प्लस करीश हो गया प्लस 10 गृटिश बीस बटेश सो इतने प्रिटिसर ग्रद्धी क्या होगी फाइनली होगी तो इसको सॉल करेंगे कैसे सॉल करते हैं सबसे पहले इसको सॉल कर लेते हैं दैस अर वीशों हो जाएगा दस और यहां इस और बीस कित्ता हो जाएगा यह हो जायान किस्ता बर्दी हो रही है गते परण इसी एक और लिखा हूँ और आ यहां पर दूसरा सवाल चैस मोहन ने अपना पहले 15 प्रतिसत घटाया पहले 15 प्रतिसत घटाया मतलब कन्यूसी किया पुने 5 प्रतिसत घटाया मतलब और ज़्यादा कन्यूसी किया इस प्रकार उसके बेह में कुल कितने प्रतिसत की कमी हुई तो देखो 15% घटाया मतलब माइनस 15 लिखना मुझे इसके बाद पुने 5% घटाया मतलब माइनस 5 लिखना मुझे तीक है इसके बाद पलस लिखना है यहाँ पलस ही आएगा तीक है अब दोनों माइनस हो रहा है दोनों घट रहा है तो यहां का करूँगा माइनस 15 गुरी तो यहां करूँगा माइनस 15 गुरीस स्थेए कर दूंगा। पीटटिके हो जाएगा यी बिटा सो हो जाएगा इसको काटूंगा पच्चिस तीया 75 25 के सो इसको जोड़ दूँगा यही पर तो माइनस 20 प्लस 3 बटै के तना हो giay Iran December 3 चो कितना हो जाएगा ऐसी मैनस 80 प्लस 3 बटे 4 हो जाएगा मैनस 80 मेंस कितना बचेगा बिटा माइनस 77 बटे 4 हो जाएगा ठीक है और यह आप कह जाएगा उनसर जाएगा ठीक है चैलिए नेश्ट देखते हैं नेश्वाल है दोस्तों एक आयत के पाँच लभाए प्रतुस्त बलाए प्रतुस्ट प्लस चोड़ाई कित्ते प्रतीस हुआ तो दस लिख दो प्लस क्या करना है मुझे इन नोनों का गोड़ा 15 दूनी 30 और 31 बते 2 ठीक है इसको साल कर सकते हैं या 15 सही 1 बते 2 प्रते हैं भी इसको लिख सकते हैं ठीक है तो इतने प्रतिसत क्या होगी ब्रदी होगी ठीक है चली next question देखते हैं को और सवाल देखते हैं एक आयता कार खेत की लंबाई बीस पिर्ती सत्व लगाना हुआ इसके बाद करना है पिस गुड से कम बीस बिज उस तों पांचे और बार एक इसना पिस अपाइस खूआ गा दॉस्तों पांस से थो बचिए करणो Risko ठीक है, दस ये प्लस मैनस के हो जाएगा, मैनस मैनस दो, दस मैनस दो हो गए, आठ, आठ प्रितिसत के हो जाएगा, परिबरतन हो जाएगा, ठीक है, चलिए, next question देखते हैं, एक और, question है, दोस्तों, एक बर्ग की भुजा 25 प्रितिसत बढ़ाए गई, उसका 6 रफल कितने प्रितिसत बढ़ा जाएगा, बर्ग के क्या होता है, जिसकी 4 बुजा बराबर हो, और 4 कोल के होते हैं, समकोल होते हैं, मतलब 90 डिग्री होते हैं, यह चीज़ आपको पता होगा, ठीक है, अगर इसकी दोस्तों 4 बुजा बढ़ाए गई, बोल रहा है वो, ठीक है, मतलब यह भी 25 परसेंट बढ़ाए गई है, ठीक है, तो यह भी क्या हुआ है, 25 परसेंट बढ़ेगी, और यह भी क्या होगी 25 परसेंट बढ़ेगी, और यह भी 25 परसेंट बढ़ेगी, कर लेंगे कि पहले बीमा 25 प्रतिसर बढ़ाई दूसरी बीमा भी 25 प्रतिसर बढ़ी टूबी होता है इसलिए दो वार लिके ठीक है पिलास यहां 25 गुरित 25 कर देंगे बटे कर देंगे कर देंगी किसे कटें बतां मुझे 25 गुरित 25 नश्याइगा 25 साही बटेश का प्रतिसर तकी मुरेत होगी यह आपको निकाल को आना चाहिए इस परकार से भी प्रकार के बीदे है तिक